बच्चों, अब प्रश्न नंबर तीन जो डिफरेंट लेवल का है, डिफरेंट नेचर का है। प्रश्न नंबर तीन कह रहा है कि फंक्शन एफ एक्स बराबर mod of x plus one, mod के अंदर एक्स प्लस वन है, plus mod of x minus one. तो मापांक फलन है, लेकिन आ, पहले मापांक में एक्स प्लस वन है, दूसरे प्लस करके उसको ऐड कर दिया गया है mod of x minus one. For every x belongs to real number, x वास्तविक संख्या है, के बिंदु x बराबर एक पर आ, इस एफ एक्स बराबर mod x plus one plus mod x minus one की अवकलनीयता की जांच कीजिए। ये प्रश्न है, उसको नो डाउट कि हमें इस प्रश्न को, इस मापांक फलन के नेचर को समझना पड़ेगा कि उसके डोमेन पर वो किस प्रकार से परिभाषित है। ये भी एक प्रकार से इनडायरेक्ट डुअल नेचर का, तीन प्रकार के नेचर का डोमेन के विभिन्न बिंदुओं पर फलन का वैल्यू अलग-अलग होगी, होगी। ये सिंप्लीफाई करके आप इस प्रश्न में देखेंगे। तो प्रस्तुत है प्रश्न नंबर तीन का हल। बच्चों बच्चों अब क्वेश्चन नंबर थ्री जो काफ़ी महत्वपूर्ण है और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी आपको काम आएगा और बारहवीं में भी बोर्ड एग्ज़ाम में काम आएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कहा गया है बच्चों, आप नोट करेंगे, f x is equal to mod of x plus one और इसमें बीच में प्लस साइन है और मॉड एक्स माइनस वन, ये रियल वैल्यूड फंक्शन है, यानी for every x belongs to real number, इसलिए इसको रियल वैल्यूड फंक्शन बोलते हैं। और प्रश्न नंबर तीन ये कह रहा है कि x uh, बराबर एक पर uh, जो ये फंक्शन एक है, इसको हम एक नंबर का इक्वेशन नंबर दे रहे हैं, x बराबर एक पर अवकलनीयता, DIFFERENTIABILITY, अवकलनीयता, ये फंक्शन x बराबर एक पर अवकलनीय है, है कि नहीं, अवकलनीयता की हमें जांच करना है, जांच करना है, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो निश्चित रूप से आप समझ रहे होंगे बच्चों कि हमें x बराबर एक पर इस फंक्शन की राइट हैंड DIFFERENTIABILITY निकालना पड़ेगा।
X बराबर एक पर उसके बाईं ओर की का अवकल गुणांक निकालना पड़ेगा और x बराबर एक पर हमें लेफ्ट हैंड DIFFERENTIABILITY निकालना पड़ेगा, यानी हिंदी में हम कहें कि x बराबर एक पर दाहिनी ओर की, आ, की का अवकल गुणांक निकालना पड़ेगा। तो जो फंक्शन आप देख रहे हैं वो थोड़ा स्पेशल टाइप का फंक्शन है, तो उसको समझने के लिए इसको एक सिंप्लीफाइड करना ज़रूरी है बच्चों। तो f x is equal to मैं इसी फंक्शन एक का आ, एक फॉर्म आपको बता रहा हूँ। आप देख रहे हैं कि इसमें मॉड एक्स प्लस वन है, तो मॉड एक्स प्लस वन को पहले हम समझें कि ये mod x plus one minus mod x plus one कब होगा। जब आपको मालूम है कि x plus one less than zero होगा, यानी x less than minus one के केस में ये जो मॉड फंक्शन है, ये पहला वाला, इसमें दो मॉड है, x plus one है, x minus one है। तो ये x plus one यदि निगेटिव होगा तब यानी वन को पक्षांतर किया तो माइनस वन होगा। ये समझना बहुत ज़रूरी है बच्चों। और सवाल ही नहीं उठता, ये बात कहाँ से समझ में आई, जब आप मापांक फलन पढ़ रहे थे कि mod x is equal to minus x कब होता है, जब आपको मालूम है x negative हो, जीरो से कम हो। यहाँ x plus one हो गया, x के जगह x plus one replace कर दिया है, तो x plus one छोटा है जीरो से, तो x छोटा है माइनस वन से। तो इस केस में x छोटा है एक ही पॉइंट को हम लें। तो दूसरा जो मॉड फंक्शन है x minus one, जो दूसरा आपको जो मैं डबल टिक करके बता रहा हूँ, ये निगेटिव कब होगा, आप खुद सोचिए कि माइनस एक्स माइनस वन होगा। वो किस केस में, जब x minus one छोटा हो जीरो से, यानी x छोटा है एक से। जब मैं x छोटा है ऋण एक से ले रहा हूँ तो निश्चित रूप से आ, ये case x less than one को फॉलो कर रहा है। तो इसका मतलब ये जो फर्स्ट वाला फंक्शन है मॉड एक्स प्लस वन वो निगेटिव है, यानी x minus x plus one mod हट गया और माइनस एक्स माइनस वन, ये दोनों निगेटिव होंगे। तो बच्चों ये दोनों केस को आपने अच्छे से समझ लिया, यानी इस सवाल में कठिनाई ये है कि इस फ़ंक्शन को हम direct left hand differentiability, right hand differentiability इस बिंदु पर नहीं निकाल पा रहे हैं। इसलिए इस जो इक्वेशन नंबर वन को जो मापांक फलन है उसको हम x के विभिन्न मानों के लिए उसको सिंप्लीफाइड कर रहे हैं। तो पहला सिंप्लीफिकेशन आपको समझ में आ गया कि x less than minus one के केस में ये दोनों mod x plus one negative है और mod x minus one negative है। अब दूसरा केस हम लें कि यदि x की वैल्यू माइनस वन से ज़्यादा हो जाए और इक्वल भी हो जाए, ये भी ले लें, और एक से कम हो जाए, एक केस ये समझ में आ रहा है। तो ये जो आ, बात है कि x less than minus one है, अब हम ले रहे हैं कि x जो है, ये देखिए x जो है वो एक से बड़ा है, माइनस वन से बड़ा है, तो इस केस में जो फ़र्स्ट टिक है तो मॉड जो x plus one है वो निश्चित रूप से पॉजिटिव होगा, x plus one ही होगा। और x less than one के केस में, x less than one के केस में मॉड x जो डबल टिक वाला है वो निगेटिव होगा। इसका मतलब ये जो मॉड x plus one है माइनस वन से x greater है, इसलिए ये पॉजिटिव होगा मॉड x plus one. और बच्चों ये ध्यान दें कि मॉड x minus one देखिए आप लेस देन वन है, यहाँ भी लेस देन वन दिख रहा है, ये वाला केस लेके चल रहा हूँ, x का मान एक से कम है, तो एक से कम में ये जो डबल टिक यानी मॉड x minus one वो निगेटिव होगा। ये जब तक आप नहीं समझेंगे, इस फ़ंक्शन को सिंप्लीफाइड नहीं कर पाएँगे, तब आप इसकी left hand differentiability right hand differentiability नहीं निकाल पाएँगे। अब दूसरा केस ले लें हम कि x greater than or equal to one, यानी x एक से बड़ा हो, x एक से बड़ा हो या इक्वल हो, तो आप ये ये जो फ़ंक्शन है, पहला वाला फ़ंक्शन जो फ़र्स्ट टिक किया है मैंने, वो मॉड x plus one जो होगा वो पॉजिटिव होगा, x plus one positive होगा। और x greater than one के केस में यानी मॉड x minus one ये डबल टिक फंक्शन एक पर ही ध्यान दीजिए कि mod of x minus one जो फ़ंक्शन दिखाई दे रहा है वो आ, इस केस में पॉजिटिव x minus one होगा। आप देखिए कि x minus one greater than zero के केस में ऐसा होगा या इक्वल के केस में भी बोल दें तो x greater than or equal to के वन के केस में mod x minus one positive है, यानी दोनों आ, माप mod of x plus one भी पॉजिटिव होगा और जो डबल टिक है mod of x minus one वो भी पॉजिटिव होगा। ये यदि आपने सही तरीके से समझ लिया, जो बाजू में मैंने आपको करके दिखाया है कि इसमें दो प्रकार के मापांक फलन है। आप ये डेफिनेशन तो जानते हैं, मूल आधार यही है बच्चों कि mod x equal to minus x होगा और mod x is equal to x कब होगा, जब x greater than zero हो। ये देखिए ग्रेटर देन ज़ीरो वाली बात यहाँ भी है, यहाँ x के जगह x minus one हो गया है। तो इसको आप जो बाजू में मैंने समझाया है, यदि ये सिंप्लीफिकेशन फंक्शन का आप समझ जाते हैं तो सवाल को बड़े आसानी से आप हल कर पाएंगे। अब हम इसको और सिंप्लीफाइड करके देखते हैं। F x is equal to आपको दिखाई दे रहा है, ये माइनस सामने है तो माइनस एक्स माइनस वन आ गया ये, और ये माइनस एक्स है, माइनस माइनस प्लस वन है। ये किस केस में है, यदि x less than minus one हो, और ये प्लस सामने है देखिए तो x plus one, ये मॉड x plus one की वैल्यू है शुरू में, ये मॉड x minus one की वैल्यू है इस सीमाओं में, तो ये सामने माइनस है तो ये माइनस एक्स ये प्लस वन हो जाएगा यदि हम ये कहें कि माइनस वन से x बड़ा है या बराबर है और एक से छोटा है। और ये दोनों mod function x plus one mod x minus one की वैल्यू दोनों में प्लस है, किस केस में, यदि x greater than or equal to one हो। ये सामने प्लस है तो x plus one होगा जो मॉड x plus one की वैल्यू है x greater than or equal to one के केस में। बार बार इस पर मैं कॉन्सेंट्रेट हो रहा हूँ, इस फंक्शन को इस फॉर्म में सिंप्लीफाइड किए बगैर हम राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव नहीं निकाल पाएंगे। और सामने प्लस है तो ये प्लस और माइनस वन। तो आपको दिखाई दे रहा है कि इसमें ये दोनों प्लस वन माइनस वन कट जाएंगे, इसमें एक्स और एक्स कट जाएंगे, इसमें प्लस वन और माइनस वन कट जाएंगे। तो इस फंक्शन का सिंपलेस्ट फॉर्म, सरलतम रूप जो सीमाओं से बंधा हुआ हमको नजर आ रहा है वो है माइनस टू एक्स। कब, यदि x का मान एक से माइनस वन से कम हो।
दो, इस केस में माइनस वन से, से कम होने पर ये दोनों फ़ंक्शन निगेटिव थे, दोनों मापांक निगेटिव थे। और आ, दूसरा जो केस आपको नज़र आ रहा है ये वाला माइनस वन से x की वैल्यू बराबर है या बड़ी है और एक से छोटी है, तो उस केस में आप देख रहे थे कि ये जो मॉड x plus one है ये प्लस है और ये जो है माइनस होगा। तो उसको सिंप्लीफाई करके हमको इसकी value constant function two f x बराबर दो यानी y बराबर दो, ये कांस्टेंट फ़ंक्शन नजर आ रहा है इस सीमा में, इस लिमिट में x के इस मान पर फ़ंक्शन का मान दो मिल रहा है। और यदि x greater than or equal to one है तो नो डाउट कि ये भी पॉजिटिव होगा, ये भी पॉजिटिव होगा। ये देखिए मॉड x plus one के जगह प्लस लिखा है और मॉड x minus one के जगह प्लस लिखा है। बाजू में मैंने आपको समझाया है कि मॉड x plus one भी प्लस है, कब, जब x greater than or equal to zero हो। तो इस केस में हमको फ़ंक्शन की जो वैल्यू मिल रही है वो माइनस टू एक्स ना मिल के एक्स एक्स टू एक्स मिल रही है। तो ये जो बच्चों आपको जो अब फाइनली नज़र आ रहा है, इसको हम इक्वेशन दो हम कह दें। अब बड़े आसानी से हम इसकी लेफ्ट हैंड DIFFERENTIABILITY x बराबर एक पर और x बराबर एक पर राइट हैंड DIFFERENTIABILITY अवकल गुणांक x बराबर एक पर निकाल पाएँगे। तो बच्चों आपने ये देखा और बाजू में ये समझा कि मॉड x plus one की वैल्यू नेगेटिव है, कब x plus one less than zero है तो x less than one minus one के केस में आपने देखा कि ये दोनों नेगेटिव है, जिससे माइनस टू एक्स मिला। और x greater than minus one से रहेगा तो पहला वाला पॉजिटिव और दूसरा वाला नेगेटिव रहेगा। x less than one के केस में uh, आपको mod x minus one negative मिल रहा था, तो उसमें ये कांस्टेंट फ़ंक्शन मिल गया। और x greater than or equal to one के केस में दोनों पॉजिटिव है, जिसमें वन वन कट गया तो टू एक्स मिल गया। अब हम बड़े आसानी से इस सवाल को हल कर पाएँगे। डायरेक्ट आप वन के हिसाब से यदि DIFFERENTIABILITY निकालना चाहेंगे तो मुश्किल होगा बच्चों, इसलिए इस पर ज़्यादा कंसंट्रेशन करना पड़ा। ये फंक्शन ट्रिपलेट नेचर का है, तीन प्रकार से परिभाषित है।
एक्स के विभिन्न मानों के लिए ये आ, विभिन्न मान रखता है, इसलिए ये दिक्कत पड़ी बच्चों। तो x बराबर एक पर आ, जो एफ एक्स फलन है कि आर एच डी हम निकालेंगे, राइट हैंड डेरिवेटिव निकालेंगे और उसको हम R F dash of one लिखते हैं। Right hand derivative differential coefficient at the point x is equal to one, ऐसा इसको पढ़ते हैं। तो जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो right hand differentiability R H D R F dash of one is equal to किस प्रकार से परिभाषा है उसकी, limit x tending to one plus f of x minus इस बिंदु पर है इसलिए एफ ऑफ वन और इस बिंदु पर है इसलिए एक्स माइनस वन, ये इसकी डेफिनेशन है अवकल गुणांक की बिंदु एक पर राइट हैंड बाई ओर की अवकलनीयता। कई प्रकार से इसको समझने की कोशिश करिए बच्चों। अब आपको स्पष्ट नजर आ रहा है कि एक वन के ऊपर प्लस साइन लगाया है, इसका मतलब वन से ज़्यादा यानी 1.1, 1.2, 1.52 यानी प्लस इन्फिनिटी से हम वन की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। Limit x tending to one plus का मतलब आप समझिए कि x की जो इनिशियल वैल्यू है एक से ज़्यादा है और एक से ज़्यादा के केस में समीकरण नंबर दो पर आप नज़र करिए, x एक से ज़्यादा ये यहीं नज़र आ रहा है, तो एफ एक्स के जगह हमें इस लिमिट में limit x tending to one plus एक से ज़्यादा से हम वन की तरफ अग्रसर हो रहे हैं, तो फंक्शन की जो डेफिनेशन है वो टू एक्स है, जो समीकरण नंबर दो में नजर आ रही है, ये देखिए टू एक्स है। और f of one, f of one x is equal to one यहाँ यही तीसरे केस में ही नजर आ रहा है, तो ये टू एक्स है, एक्स बराबर एक के केस में भी टू एक्स है, तो टू एक्स फंक्शन का मान है, लेकिन किस बिंदु पर निकालना पड़ेगा अपने को, एक्स बराबर वन में, और नीचे आपको एक्स माइनस वन नजर आ, आ रहा है। तो जब हम इसकी राइट हैंड DIFFERENTIABILITY, जिसको मैं आर एफ डैश वन भी लिख रहा हूँ, वो आ, हमको किस प्रकार से मिल रही है, limit x tending to one plus, और ये तो टू एक्स ही रहेगा, और माइनस यहाँ एक्स, एक्स के जगह वन रिप्लेस करेंगे, टू इंटू एक्स के जगह वन लिख देंगे, यानी एफ ऑफ वन का मतलब टू है अपॉन एक्स माइनस वन।
तो बच्चों आपको स्पष्ट नजर आ रहा है कि लिमिट के बाहर ये टू कॉमन हम लिख सकते हैं, तो टू मैंने यहाँ कॉमन लिख, लिख दिया और limit x tending to one plus है तो x minus one बचेगा, x minus one upon x minus one. ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो जो हमको आर एच डी मिल रहा है, right hand differentiability at the point x is equal to one, R f dash one इसको हम कह रहे हैं, तो इसका सिंप्लीफिकेशन ये दो कॉमन निकलकर लिमिट के बाहर हो गया वो, तो दो limit x tending to one plus हमें दिखाई दे रहा है और ये वन है। तो इसमें कोई शक नहीं कि अगला जो सिंप्लीफिकेशन आर एस डी का मिल रहा है हमें, R f dash one is equal to two, इसकी लिमिट वन आएगी और ये इसका आंसर टू है। तो जिसको हम आर एस डी हाँ समीकरण नंबर हम इसको तीन कह दें। तो बच्चों इस प्रकार से आपने देखा कि इसकी जो बाई दाहिने ओर की बाई ओर की बाई ओर की जो DIFFERENTIABILITY है x बराबर एक पर, उसका मान आपको दो नजर आ रहा है। अब हम आ, इसकी x बराबर एक पर एफ एक्स की L H D left hand दाहिनी ओर की DIFFERENTIABILITY देखेंगे, जिसको हम एल एफ डैश वन कह सकते हैं, एफ डैश ऑफ वन। तो जब आपको ये पूरी तरह से समझ में आ गया तो बड़े आसानी से इसकी डेफिनेशन हम कहेंगे एल एच डी सिंप्लीफाई होके हमको मिल रहा है L f dash of one is equal to limit x tending to one minus, one के ऊपर माइनस का साइन लगाएंगे और f x minus f of one upon x minus one. अब इसको समझिए, जैसे आपने वन के ऊपर प्लस समझा, वन के ऊपर प्लस साइन का मतलब है वन से ज़्यादा, एक से ज़्यादा, वन पॉइंट वन। यहाँ वन के ऊपर माइनस साइन है मतलब एक से कम, पॉइंट नाइन, पॉइंट एट भी हो सकता है, यानी माइनस इन्फिनिटी से हम वन की तरफ अग्रसर हो रहे हैं, यानी एक से कम है इनिशियल वैल्यू। और एक से कम के केस में समीकरण नंबर दो में आप नज़र डालेंगे तो एक से कम यहाँ नज़र आ रहा है, तो फंक्शन की जो डेफिनेशन है वो टू है।
इस लिमिट में x tending to one minus की लिमिट में फ़ंक्शन की वैल्यू टू है और एफ़ ऑफ़ वन तो पुराना जैसा ही है। F x is equal to one में टू एक्स है, टू एक्स का मान एक्स बराबर एक पर टू ही नज़र आ रहा था, तो यहाँ हम डायरेक्ट टू लिख सकते हैं, अपॉन नीचे एक्स माइनस वन है। ये दोनों कैंसिल हो गए तो हमें आ, ये पता लग रहा है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एल एस डी जो है वो हमको मिल रहा है limit x tending to one के ऊपर minus sign zero upon x minus one. अब आपको मालूम है कि जब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो x is equal to हम वन माइनस एच मानते हैं, माना यहाँ आवश्यकता नहीं पड़ी क्योंकि ये कांस्टेंट हो गया, तो लिमिट सिंप्लीफाइड करने के लिए हमें हालाँकि x बराबर वन प्लस एच मानना चाहिए था तो रिजल्ट वही आता, लेकिन यहाँ पर चूँकि x cancel नहीं हुआ है इसलिए x का मान वन के ऊपर माइनस साइन है, इसलिए x बराबर वन माइनस एच मानना पड़ेगा। और चूँकि आपको स्पष्ट नज़र आ रहा है कि limit x tending to one minus left hand है, तो इसका मतलब limit h tending to zero plus होगा। ये साइड में आपने समझ लिया। तो इस लिमिट को थोड़ा सा हम और सिंप्लीफाई करें तो हमको लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जिसको हम एल एफ डैश वन लिख रहे हैं और इसको पढ़ते कैसे हैं, left hand differential coefficient at the point x is equal to one, दाहिने और की अवकल अवकल गुणांक x बराबर एक बिंदु पर, ऐसा हिंदी में पढ़ते हैं। तो ये तो लिमिट आपकी चेंज होते दिख रही है, h tending to zero plus है और ऊपर की वैल्यू टू टू से माइनस होके जीरो आ गया और यहाँ वन माइनस एच रख दें x के जगह, ये देखिए वन माइनस एच रिप्लेस करने बोल रहा हूँ और वन कैंसिल करेंगे तो इसकी जो लिमिट है हमको जीरो मिल रही है। यानी left hand differentiability at the point x equal to one में हमें ये समीकरण नंबर हम चार कह दें, और जबकि यहाँ तीन में right hand derivative R S D आपको दिख रहा है दो, तो स्पष्ट है कि दो जब जीरो के बराबर नहीं है तो इसका मतलब है कि R S D is not equal to L S D.
आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि R f dash of one is not equal to L f dash of one. बिंदु एक पर, इसलिए एक पर कहा जा रहा है यहाँ, ये बराबर नहीं है, तो हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि जो दिया गया फलन वन है, f x is equal to mod of x plus one और mod of x minus one, f x बिंदु x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। It is not differentiable at the point x is equal to one, अवकलनीय नहीं है। ये रिजल्ट आप एग्जाम में लिख देंगे बच्चों। मुख्य रूप से आपको फंक्शन को जो सिंप्लीफाइड किया है वही इसका मूल आधार है बच्चों। जब तक आप समीकरण नंबर दो प्राप्त नहीं करेंगे और बाजू की जो मैंने आपको मॉड फंक्शन की डेफिनेशन के हिसाब से इस मॉड एक्स प्लस वन को बदल कर दिखाया कि ये प्लस था ये माइनस था, और दूसरे केस में ये दोनों निगेटिव थे, ये पहले केस में ये दोनों निगेटिव थे और फिर ये पहला प्लस था और दूसरा निगेटिव था, और तीसरे केस में इस लिमिट में एक्स ग्रेटर देन वन में दोनों पॉजिटिव थे तब टू एक्स मिला था। ये बाजू में जो सिंप्लीफिकेशन सिंप्लीफिकेशन बताया है आपको, सोच आपको बढ़ाना होगा बच्चों, तभी इस फंक्शन की आरएचडी और एलएचडी आप डिफाइन कर पाएंगे और इस नतीजे पर पहुंच पाएंगे कि ये फंक्शन वन जो है वो अवकलनीय नहीं है।